हाई स्टुडेंट आपका अपने यूट्यूब चैनल आरेन पीएस लाइब में आपका स्वागत है इस्टुडेंट आज इस वीडियो में हम क्लास 6 के 3rd सेक्षन को पढ़ेंगे 1st और 2nd सेक्षन में क्लासिफिकेशन आप कम्ट्यूटर आपको बताया गया है क्लासिफिकेशन आप कम्ट्यूटर में हमने आपको 1st टाइप के 2 ताइप्स बता दिये सूपर कम्ट्यूटर और मैंद रेम क्योटर आज हम आपको मिनी कम्ट्यूटर और मैंज फरेम कम्ट्यूटर बताते हैं इस्टुडेंट, मीनी कम्प्यूटर, में फ्रेम कम्प्यूटर से छोटा और मैक्रो कम्प्यूटर से बड़ा होता है मीनी कम्प्यूटर, मीनी कम्प्यूटर आर मीडियम साइज कम्प्यूटर वीच और हायल स्टोरेज, प्रोसेशिंग एंड मेमोरी कैपिस्टी than microcomputer. They are slightly more expensive than the microcomputer, a mini computer. Mini computer is a computer capable supporting about 4 to 200 users simultaneously. Mini computer for example ECG machine is a machine that has a heart blade. First Mini computer in India PDP. Program Data Processor. Microcomputer is one computer which is used in a single microprocessor. Microcomputer में single microprocessor used होता है. These are also known as PC. Personal computer. These are small and less expensive than microcomputer. They are classified into two types. First type, desktop and second type portable. Desktop, what computer होता है, जो सबसे ज्यादा space microcomputer में लेता है. और portable computer वो होते हैं, जो कम space में काम करते हैं, जैसे laptop, phone top, tablet, PC, tablet, mobile phone, it is. Maikrocomputer. Microcomputer के το type में def top अचे सब्सक्राइब में Or environment numeет जैसे laptop हम एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर नहीं ले जा सकते हैं, जैसे laptop, portable computer हम एक अस्थान से, दूसरे अस्थान पर ले जा सकते हैं, इन फोर टाइप में आपको सबसे बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा इस सीरीज देखना है इस सबसे छोटा कौन सा होता है और सबसे बड़ा कौन सा होता है उसे एसेंडिंग एंडिसेंडिंग आडर में कैसे रखें तो हमने च चार टायप आहां को बता दिए चारो टायप में आपको सीरियल से देखना है तो मैं अभी इसी वीडियो को बताता हमना कि सबसे बड़ा तका मतंतर कुट्ट का उसा है और सबसे छोटा और का है को ही हुक साय को और सेकेंड reminder में, प्रेम कम्प्यूटर, थर्ड आपको बताया गया था, मीनी, कम्प्यूटर, और फोर बताया गया था, माइक्प्रो, कम्प्यूटर. इस्टुडेंट, इन फोर टाइप में, सबसे बड़ा कम्प्यूटर आपको बताया गया, कि सुपर कम्प्यूटर, उसके बाद मेनी कम्प्यूटर, उसके बाद माइक्रो कम्प्यूटर, इस्टुडेंट आपसे कुछ आजा सकता है, कि इन सब में सबसे बड़ा मीनी और मीनी से छुटा माइट ग्रूप यह आपके एकाड़िक्तु साइस क्यान स्वार आपकी एक ग्रूप हो गया नेक्स्ट विए थाइंक यू फार वाचिंग